हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ सेलो का chota bheem वाला वर्जन वाला fountain pen. तो लेट्स स्टार्ट द अनबॉक्सिंग. तो यहाँ पे आप देख सकते हो पैकेजिंग कुछ इस टाइप की आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको दो जंबो कार्टेज भी फ्री में मतलब पेन के साथ मिल जाते हैं और पैकेजिंग भी chota bheem थीम के ऊपर है और देख सकते हो सेलो का है। तो और पीछे की तरफ अगर आप देखो तो यहाँ पे भी कुछ इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं कि आपको मतलब किस तरह से रिफिल वगैरह करना है। और अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो सिर्फ फोर्टी फाइव रुपीज़ का है। और बाकी अगर आपको और कुछ पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो, राइट। तो ये मैंने ब्लू कलर में लिया है। बाकी आपको जो कार्टेज है, कार्टेज आपको ब्लैक में भी अलग से मिल जाएगा। कुछ टेन रुपीज़ का पैकेट आता है टू या थ्री कार्टेजेस का। आ, तो लेट्स अनबॉक्स। तो ये रही हमारी रफ सी अनबॉक्सिंग, जैसा कि आप देख सकते हो। ऐसे मुझे समझ में नहीं आता ये कंपनी वाले कभी कुछ ऐसा डिज़ाइन क्यों नहीं बनाते जिससे अनबॉक्स हो जाए इजीली। तो let's complete our unboxing first. तो ये रहा हमारा एक पेन, ये रहा हमारा एक रिफिल जो कि है कार्टेज, और ये रहा हमारा दूसरा रिफिल जो कि है फिर से एक कार्टेज। तो इस पैकेट को हटा देते हैं, पेन को सीधा कर लेते हैं। Now let's do the review. तो अगर मैं पेन की बात करूं तो आप पेन को मैं आपको थोड़ा पास से दिखाता हूं, आप देखो, राइट। तो यहाँ पे देखिए आप लिखा हुआ है कि chota bheem करके लिखा हुआ है, chota bheem बना भी हुआ है, सेलो वगैरह। तो एक बढ़िया सा ऑरेंज कलर में डिज़ाइन है। तो आपको अगर मतलब chota bheem वगैरह पसंद है या उसका थीम पसंद है तो आप ले सकते हो, और अगर नहीं भी पसंद है तब भी ले सकते हो, क्योंकि पेन का जो कलर वगैरह है और प्राइस वगैरह बहुत रीज़नेबल है। फोर्टी फाइव रुपीज़ का पेन है एक पीस, वो भी fountain pen दो कार्टेज के साथ आता है और साथ में कलर वगैरह भी अच्छा है देखने में। तो और अगर इसका मैं कैप की बात करूँ तो कैप प्लास्टिक कैप है और देखा जाए तो कैप की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, ज़्यादा मतलब जल्दी टूटेगा नहीं। बाकी आप देख सकते हो इस पर भी सेलो वगैरह लिखा हुआ है। और बाकी आप अगर पेन देखो तो पेन अच्छा है, यहाँ पे डबल ग्रिप वगैरह कुछ नहीं है, तो ये थोड़ा सा मतलब ठीक बात नहीं है। मतलब अगर डबल ग्रिप नहीं भी दे रहे हो तो यहाँ पे थोड़े से ग्रूव्स बनाने चाहिए थे जिससे कि अच्छी ग्रिप आए, पर नहीं है। फोर्टी फाइव रुपीज़ के पेन में कम से कम मैं ग्रिप एक्सपेक्ट करता हूँ, पर नहीं है, कोई बात नहीं। और अगर मैं आपको इसके आ, टिप की बात करूँ तो टिप भी आप देख सकते हो हल्का सा मोटा टिप है। तो इस टाइप के टिप में क्या होता है कि मतलब पेन के ख़राब होने के चांसेस थोड़े ज़्यादा रहते हैं। मतलब मान लीजिए कम से कम आपके तीन चार महीने काम करेगा, उसके बाद हो सकता है अगर आप थोड़ा रफ यूज़ करो तो हो सकता है थोड़ा सा मतलब लीक वगैरह की प्रॉब्लम बढ़ जाए, पर नॉट गारंटीड। तो इस थोड़ा ऐसे मोटा रिफिल होता है, मतलब मोटा निब होता है तो होता है थोड़ा बहुत प्रॉब्लम दो तीन महीने बाद, वैसे ठीक है। तो आइए मैं आपको पीछे से मैं, मैं खोल के दिखाता हूँ कि अंदर मतलब कैसा दिखता है। आप देख सकते हो अंदर इस टाइप का है और इधर से भी आप देख सकते हो, राइट। तो एक हम लोग रिफिल डाल के देख ही लेते हैं कैसा है। तो ये इंसर्ट करा मैंने रिफिल, राइट, इसको कर देते हैं बंद। और एक चीज़ मैं आपको fountain pen की बताना चाहूँगा, थोड़ी देर ऐसे करने के बाद थोड़ा सा झटका मारा करो। क्या होता है, आप लोग रिफिल डालने के बाद, खासकर नए पेन में जो कि बिल्कुल ही मतलब पैकेट से निकला हुआ पेन हो, तो उसमें क्या होता है कि इंक को नीचे पहुंचने में थोड़ा टाइम लगता है, तो थोड़ा सा इसको झटका दे दिया करो ताकि पेन निप तक पहुंच पाए, ठीक। तो ठीक है, मैं अपनी कॉपी ले आता हूँ, फिर आपको लिख के दिखाता हूँ। तो ये आ गई हमारी नोटबुक, ये आ गया पेन। तो थोड़ा सा पहले देखते हैं, अभी तक आया नहीं है, थोड़ा सा और इसको जर्क करना पड़ेगा। हाँ, तो अब आ गया, आप देख सकते हो, ये देखिए। हाँ, ये देखिए, अब इंक फ्लो बहुत अच्छा है, देख सकते हो आप, राइट। अब मैं आपको थोड़ा सा जूम करके भी दिखा देता हूँ, तो आपको बेटर मतलब समझ में आएगा। ये देखिए, राइट। तो आप देख सकते हो इंक फ्लो वगैरह बहुत अच्छा है। थोड़ा सा आपने देखा होगा शुरुआत में ये इंक फ्लो नहीं दे रहा था, वो इंक नीचे तक नहीं पहुंची थी इसलिए, बाकी मतलब पेन में कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हो इंक की जो क्वालिटी है वो अच्छी है, स्मूथनेस टॉप क्वालिटी है ना। तो मुझे स्मूथनेस से भी कोई शिकायत नहीं है, बहुत बढ़िया उल्टा स्मूथनेस दे रहा है ये। और इंक फ्लो भी अच्छा है, कहीं मतलब बीच बीच में रुक नहीं जा रहा है। जबकि मैंने देखा है ज़्यादातर जब ये निब्स थोड़ी सी मोटी होती है, जो कि थोड़े से मतलब मिड रेंज जो fountain pen होता है उसमें होता है, तो कभी कभी रफ चलने लगता है, बट इस पेन ने बहुत अच्छा स्मूथनेस दिया है। और साथ में अगर मैं थोड़ा और आपको पास से दिखाऊं और अगर आप थोड़ा सा और फोकस करो तो आप देखो जो इंक का मतलब जो फ्लो है वो बहुत अच्छा और डार्क और बोल्ड है। तो जिनको थोड़ा सा बोल्ड और डार्क राइटिंग अच्छा है उनके लिए तो बिल्कुल ही एकदम बेस्ट पेन है। आप देख सकते हो बहुत ही बोल्ड और अच्छी राइटिंग है। और अगर आ, कुछ लोग पूछते पीछे छपता है कि नहीं, तो एक बार वो भी देख लेते हैं पीछे की तरफ छपता है कि नहीं। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल ही वाइट है पीछे से, तो हल्का छपा है, आप देख सकते हो हल्का हल्का है प्रिंट। तो यार fountain pen में इतनी दिक्कत तो आती है, हल्का देखो हल्का हल्का प्रिंट है, तो हल्का प्रिंट चलता है, वो भी अभी अभी इंक डली है तो थोड़ा सा ओवरफ्लो भी होता है, तो उस कारण से भी दिक्कत आती है। तो डोंट वरी, तो अगर आप नॉर्मली थोड़ा यूज़ करोगे, और ये थोड़ा पतला क्वालिटी का भी पेपर है, तो अगर नॉर्मल यूज़ करो तो बैक प्रिंट भी नहीं होगा, तो उसमें भी चिंता करने वाली कोई ज़्यादा बात नहीं है। तो अगर मैं ओवरऑल अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो पेन अच्छा है, फ्लो अच्छा है, राइटिंग अच्छी है, बोल्ड है। तो अगर आपको बोल्ड राइटिंग अच्छा लगता है तो उसके लिए तो बिल्कुल ही बेस्ट पेन है। तो अगर मेरा रिकमेंडेशन है, आप इसको बिल्कुल खरीद सकते हो। फोर्टी फाइव रुपीज़ में बेस्ट पेन है, बस इसमें ग्रिप नहीं है, उसके अलावा बिल्कुल परफेक्ट पेन है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना और बाय बाय, टाटा, सायोनारा।